हेलो व्यूवर्स वेल्किम तू माई यूट्यूब चैनल इस वीडियो में आज मैं आपको गंगा जल के कुछ अचूप टोटके बताऊंगी गंगा जल का इस्तमाल करके आप अपनी सभी समस्याव से निजात पा सकते हैं गंगा जल को बहुत पवित्र माना जाता है पूजा कeti हमें सनान पूजन याद्षन करने से पापों का नाश होता है इसके साथ ही गंगा में सनान करने से आपको अपने सभी रोगों से चुटकारा मिल जाता है इसके पीछे कारण ये है कि गंगा जल जिन जगों से निकलता है वहां कई प्रकार की और शदिये जडी बुटिया पाई जाती हैं इन जड़ी बूटियों के प्रभाव से आपको रोगों से छुटकरा मिल जाता है जो जातक मांगली दोश्चे पीडित हैं उन्हें गंगा पूजन अवश्य ही करना चाहिए इससे उन्हें विशेश रूप से लाप प्राप्त होंगे घर में मौजूद वास्तुदोश को समाप्त करने के लिए भी आप गंगा जलका इस्तेमाल कर सकते हैं सब्ता में एक बार आप पूरे घर में गंगा जलका चिड़काव करें इससे आपके घर में मौजूद वास्तुदोश धूर हो जाएगा अगर आपको बुरे सपने आते हैं और सपनों में आप डर जाते हैं तो उस परिस्तिती में भी आप गंगा जल का इस्तमाल कर सकते हैं गंगा जल को अपने पूरे कमे में छिड़क दें इससे आपको बुरे सपने नहीं आएंगे गंगाजल की धारा भगवान शिव शंकर को बहुत ही प्रिये है शिवलिंग पर गंगाजल चढ़ाने से या फिर जल में गंगाजल की कुछ बूदे मिलाकर भगवान शिव को चढ़ाएंगे तो आपको भोग मोग्ष दोनों फलों की प्राप्ति होती है जो व्यक्ति लक्ष्मी प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें कमन, विलपत, शक्त पत्र और शंक में गंगाजल भर कर भगवान शिव को अवश्य ही चढ़ाना चाहिए इसे लक्ष्मी जी की कृपा उन पर बनी रहेगी गंगाजल को घर में रखना बहुत ही शुब माना जाता है आप अपने घर के पूजा घर में गंगाजल रख सकते हैं इसके अलावा आप थोड़ा सा गंगाजल अपने किचन में भी रख सकते हैं ऐसा करने से आपके घर में तरक्यों और सफलता बनी रहती है तो दोस्तों आज मैंने आपको इस वीडियो में गंगाजल के कुछ टोटके बताए हैं जिने करके आप अपनी सभी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं अगर आपको मेरे दोरत दी गई ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रेजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन तक भी जानकारी पहुंच सके और वो भी इस वीडियो से लाब उठा सके इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा Thanks for watching my video. Have a good day.